गंगल का सबसे बड़ा जानवर कभी भी शेर होता इच नहीं सबसे बड़ा जानवर कौन होता है लंबाई में जिराफ राइट बड़े में शायद हाथी सबसे फुर्तीला कौन होता है चीता सबसे क्लेवर कौन होता है लेकिन साला इन में से कोई राजा नहीं होता ना तो यह कॉलिटी चाहिए इने रूल करने के लिए राजा कौन होता है उसमें ऐसी कोई कॉलिटी निये ना उंचा है ना भारी है ना फृतीला है ना क्लेवर है उसमें एक आदत है जो किसी में नहीं है उसमें एक आदा है जो क किसी में नहीं है अदोस Google अब है इसका तो है किसी ने पूछा की तू राजा क्यों है टेरेले में तो कैसी कोई क्वालिटीर स Yosh nom बजलगता है मैं राजा ऊटना में मुझे लगता है में राजा अब इस बिलीव सिस्टम क्या हैं एडिविक Other ही जो क्यों हो कि एक्शन बदल जाता है हाथी ने शेर को देखा शेर ने हाथी को देखा है कि एंकाउंटर हुआ आखों का आम ना सामना वा अब हाथी ने कपी ताकत वर है की शेर । तो मुझे लगता नहीं कभी खड़ा हो सकता है उस सूंड में लपेट के फैक दे तो शेर हमसे 100 फुट दूर जाए लेकिन हाथी वैसा लगता है जब दोनों आमने सामने देखने हैं तो हाथी के दिमाग में शेर को देखते ही आता है इता है इसके थॉट प्रोसेस में कहा र हाथी डिफेंसिव मोड में जाता है और शेर लेकिन हाथी क्या शेर से तकतवर नहीं है पजवाब है है लेकिन वैसा फील करता है लेडिज जेट्लमेन आप फील करना शुरू कर दो कि आप सब लोग अगले एक साल में रूल कर सकते हो आपका एक्टिट्यूड चेंज हो ज जो केशन चाहिए ना गोरा होना चाहिए ना अंग्रेजी चाहिए ना बड़े परिवार का आदमें चाहिए बस तुम्हारा एटिट्यूड अलगना है चाहिए कि I'm a winner that's it मैं आपको बता दूं अभी अनॉस्मेंट हो जाए कि इस वहार लीला में सो हाथी हुम्रें तुमक तुम्हारे दर्वाजे बंद सौना बंद कर सो हाथी से कुछ नहीं फरक पड़ेगा तुम्हें ठीक है क्योंकि फॉर्ट प्रोसेस वैसा हो गया उसको लेकर जिसको देखने के बाद सुनने के बाद लोगों के होश्वाक्ता हो जाया